लेटेस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट कबरे सबसे पहले पानी निकासी सिस्टम की क्लीक खोल दी हालत यह हो गई की दिल्ली दरिया जैसी नजर आने लगी कुछ घंटों की बारिश से ही स्थती ऐसी बनी की मिंटो रोड पर पूरी बासी बारिश के पानी में डूब गई और इसे निकालने में लगे कर्मचारी सडक पर ही तैरा की करते नजर आए पानी में फसे यात्रियों को रसी के सहारे रेस के उपर के निकाला गया काफी देर की मिहनत के बाद बस को भी रसीयों के सहारे ही पानी से बाहर निकाला गया यह बस नई दिल्ली से बदरपुर के लिए जा रही थी लेकिन जैसे ही बस मंचो रोड के पास पहुंची धीरे धीरे जमा हो रहे पानी में फस गई बारिश के साथ तेजी के पानी बस में उपर की तरफ बढ़ने लगा बस में बैठी नौजवान तो तेर कर बाहर निकल आई लेकिन बस में बैठी महिलाएं और बच्चे फस गए इसके बाद उनके रेस कैल करने के लिए जल्दी से बाहर से रसी का इंतरजाम किया गया रसी को किसी मजबूत जगेह से बांध कर उन्हें एक एक करके बाहर निकाला गया आपको बता दें कि दिल्ली में बीते कुछ दिनों से बारिश ना होने के चलते एक बार फिर से गर्मी ने लोगों को परिशान कर रखा था ऐसे में यह बारिश लोगों के लिए राह तो बन कर आई लेकिन जगह जगह जलब डाव और ट्राफिक जाम की समस्या ने सारा मजा किर्किरा कर दिया हाला कि देर तक हुई मूसलाधार बारिश ने आने वाले कुछ दिनों के सुहाब न रहने की उम्मी जगा दी है